So guys welcome back and बहुत दिनों से हम लोगों ने यार बातें नहीं की यहाँ पे हेरा फेरी को लेकर के, तो मैंने बोला चलिए एक, एक वीडियो बना लेते हैं इसके रिगार्डिंग, ताकि आपको एक प्रॉपर आइडिया लग पाए, एक मोटा मोटी आइडिया लग पाए कि भाई क्या सीन चल रहा है फिलहाल के समय। एंड रिसेंटली मैंने एक वीडियो बनाया था जहाँ पे मैंने अक्षय पाजी की अपकमिंग मूवीज़ को लेकर थोड़ा बहुत जिक्र किया था, मूवी के रिलीज वगैरह, DIRECTOR वगैरह, ताकि फैंस को एक प्रॉपर आइडिया लग पाए कि कौन कौन सी मूवीज़ हमारे बकेट में अभी के समय है। तो अगर आपने नहीं देखा है जाकर के देख लेना। अब इस वीडियो के अंदर ना मैंने हेरा फेरी का नाम नहीं लिया था, तो काफ़ी लोगों ने क्वेश्चन किया कि भाई आप हेरा फेरी को कैसे भूल सकते हैं। सिंपल सी बात है भाई, हेरा फेरी को कोई नहीं भूल सकता। हेरा फेरी के लिए हम लोगों ने इतने सारे प्रॉब्लम्स फेस के, हेरा फेरी को लेकर के इतने सारे ट्रेंड वगैरह चलाए, एंड मैं भी उस ट्रेंड का पार्ट रहा हूँ, तो मुझे मालूम है कि भाई हेरा फेरी कितनी इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट ऑफ ऑल जिसने इसे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर दो यार, बहुत मेहनत लगती है इस तरह के वीडियोस बनाने में। अगर बात करते हैं क्या सीन चल रहा है, सो गाइस सीन देखो, ये मान के चलो ना अभी के समय कुछ इश्यूज चालू हैं हेरा फेरी को लेकर के। इश्यूज ये हैं कि थोड़े बहुत यहाँ पे लीगल इश्यूज भी हैं, थोड़े बहुत कॉपीराइट वगैरह के लेकर के इश्यूज चालू हैं, जहाँ पर प्रोड्यूसर्स लगे भिड़े हैं इस चीज़ को रिजॉल्व करने में। एंड जैसी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी बहुत जल्दी आपको यहाँ पे प्रॉपर जो भी क्लियरिटी मिलनी शुरू हो जाएगी, बट अभी के समय सब नहीं मिल रहा है। और आपको बता दूं ना, यहाँ पे एक प्रॉब्लम और है हम सभी के लिए। प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर फरहाद सामजी, अब आप लोग बोल रहे होंगे कि यार फरहाद सामजी को लेकर के तो रिसेंटली शायद से सुनने में ऐसा मिल रहा था कि यहाँ पे फरहाद सामजी नहीं होंगे, and I agreed for that. मुझे भी कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा था कि फरहाद सामजी इस मूवी के अंदर नहीं होंगे। एंड ये जो news है कहीं ना कहीं हल्के फुल्के सुनने में भी आई थी कि फरहाद सामजी मतलब कहीं ना कहीं इस मूवी से बाहर होता हुआ दिखाई दे रहा है, मतलब वो DIRECTOR तो भाई साहब नहीं बनने वाला है इस मूवी के अंदर। लेकिन रिसेंटली मैंने कुछ आर्टिकल्स पढ़े, रिसेंटली मैंने कुछ ऐसी चीज़ देखी अभी के समय जिसको देख करके ना मुझे पर्सनली ऐसी फीलिंग आई कि भाई यहाँ पर मतलब क्या फालतूगिरी चालू है, एंड लिटरली क्या यहाँ पर मेकर्स यहाँ पे केयर करते हैं फैंस की फीलिंग्स का, और क्या वो इतनी बड़ी फ्रेंचाइज की, इतनी बड़ी कल्ट फ्रेंचाइज की मूवी को यहाँ पर ऐसे ही मतलब किसी के भी हाथों में सौंप सकते हैं। कहीं ना कहीं इस चीज़ को लेकर के भाई साहब मेरे पर्सनली अंदर डाउट टेंशन भाई साहब बहुत ज़बरदस्त तरीके से बढ़ चुके हैं। रिसेंटली मैंने कुछ रिपोर्ट्स देखे एंड रिपोर्ट्स में भाई साहब ये चीज़ें साफ साफ मेंशन है कि देखो क्या सीन है कि एक टाइम पे यहाँ पर जो मेकर्स हैं हेरा फेरी के, उन्होंने एक टाइम सोचा था कि कहीं ना कहीं फरहाद को निकालने के बारे में, या फिर मतलब ये जो बोलते हैं ना कि थोड़ा इसको दूर रखो फिलहाल के समय, ऐसा उनके दिमाग में क्वेश्चन आया था। लेकिन अब भाई ये क्वेश्चन बिल्कुल नहीं है। कहीं ना कहीं वो लोगों का ये कहना है कि फरहाद सामजी को जो रिसेंट मूवीज़ थी, चाहे आप बात करिए बच्चन पांडे जो अक्षय पाजी के साथ किया था, या फिर आप बात करें यहाँ पे सलमान खान के साथ किसी का भाई किसी की जान क्या था किया था, या फिर भाई साहब यहाँ पे इसने डिज्नी प्लस हॉटस्टार के ऊपर पॉपकॉर्न नाम की एक वेब सीरीज़ लेकर के आया था, और सारे के सारे फ्लॉप हुई थी, बहुत ज़बरदस्त तरीके से फ्लॉप हुई थी। एंड बच्चन पांडे के अंदर तो मतलब बहुत ही ज़्यादा बुरा सिचुएशन हो गया था, किसी के भाई किसी की जान की पूरी की पूरी कहानियों की बैंड बजा दी गई थी। एंड पॉपकॉर्न सीरीज़ तो जिसने देखा उसने अपने दिमाग का ही भाई साहब वाट लगा दिया। इस तरह का मतलब इतना बुरा भाई साहब हालात इसने बॉलीवुड को दिया है पिछले कुछ टाइम के अंदर।
और लोगों का ये मानना है कि जो यहाँ पे हेरा फेरी 3 के ना मेकर्स है उनका पर्सनली ये मानना है कि ये सब चीज़ें इस वजह से हुई क्योंकि कहीं ना कहीं फरहाद सामजी के पास जो स्क्रिप्ट थे वो कहीं ना कहीं प्रॉपर नहीं थे and because of bad script भाई साहब यहाँ पर उनकी मूवीज़ नहीं चली, मूवीज़ परफॉर्म नहीं कर पाई। और इन लोगों को क्या लगता है मालूम, इन लोगों को ये लगता है कि फरहाद सामजी ही इकलौता एक ऐसा DIRECTOR फिलहाल के समय जो अभी के समय कमर्शियल मूवीज़ किस तरह से बनाते हैं, ऑडियंस को किस तरह की मूवीज़ ये वो काफ़ी बखूबी जानता है। एंड कहीं ना कहीं फरहाद सामजी अभी के समय बेस्ट चॉइस है, मतलब समय एकदम बेस्ट वाला बेस्ट चॉइस है फिलहाल के समय, इन लोगों को ये लग रहा है। एंड लिटरली ये लोग अभी भी अपने उस फैसले को लेकर के भाई साहब कॉन्फिडेंस दिखाई दे रहे हैं। मतलब कहीं ना कहीं आप ये बात मान के चले कि जिस तरह से यहाँ पर ahmed Khan की न्यूज़ आई थी, ahmed Khan डायरेक्ट करेगा, कुछ लोगों को डाउट हुआ कि नहीं करेगा, लेकिन भाई साहब ahmed Khan कर रहा है, हम सभी जानते हैं welcome 3 कर रहा है। एंड welcome 3 का शूटिंग भी आप लोग जानते हैं यहाँ पे अक्टूबर एंड और नवंबर से शुरू होने वाला है। भाई साहब यहाँ पे आवारा पागल दीवाना 2 की भी डायरेक्शन वही करेगा। चलो ठीक है, वो दोनों एक मूवी हम लोग एक टाइम पे एडजस्ट कर लेते, बट कहीं ना कहीं हेरा फेरी के ऊपर अभी भी जो प्रॉब्लम है गाइस ये बरकरार है। एंड मेकर्स अभी के समय बिल्कुल इस मूड में नहीं लग रहे हैं कि उनके दिमाग में चीज़ें नहीं आ रही हैं कि किसी भी हिसाब से यहाँ पर हेरा फेरी को फरहाद सामजी डायरेक्ट ना करे। उनको ये लगता है कि फरहाद सामजी का बुरा टाइम चल रहा था, उसको प्रॉपर स्क्रिप्ट्स नहीं मिल रहे थे एंड इस वजह से उसकी मूवीज़ नहीं चली बॉक्स ऑफिस के ऊपर। बट यहाँ पर ये जो फिल्म है अपनी, इसकी स्क्रिप्ट बहुत तगड़ी है, ये बहुत मजबूत स्क्रिप्ट है एंड इतनी मजबूत स्क्रिप्ट को यहाँ पर फरहाद सामजी जैसा DIRECTOR ही डायरेक्ट कर सकता है। अब अगर अपने दिमाग में चलो क्वेश्चन रखते हैं कि सपोज अगर फरहाद सामजी नहीं रहेगा तो कौन कर सकता है, तो यहाँ पे सिंपल सी बात है, हम सभी लोग सोचते हैं कि चलो यार फरहाद सामजी नहीं करें तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक बार प्रियदर्शन को टारगेट करो, प्रियदर्शन को बुलाओ, प्रियदर्शन को बुलाओ। भाई मैं आपको बता दूंगा इस प्रियदर्शन ने बहुत पहले इसी से क्लैरिटी दे दी थी कि प्रियदर्शन यहाँ पर हेरा फेरी के अगले पार्ट के अंदर डायरेक्शन नहीं देंगे। सो प्रियदर्शन तो भाई साहब ऑलरेडी बाहर हो चुके हैं, ठीक है, मैदान के बाहर। और यहाँ पर डायरेक्टर्स का भी बिल्कुल मोड ही नहीं है कि यहाँ पर DIRECTOR को चेंज करें, तो कहीं ना कहीं अडिग मतलब कहीं ना कहीं अपने फैसले के ऊपर अभी भी भाई साहब स्ट्रेट खड़े हैं और वो चीज़ साफ साफ बता रहे हैं कि यहाँ पर फरहाद सामजी हमारे मूवी का पार्ट रहेंगे। और भाई साहब सिंपल सी बात है, वो रहेगा तो घास छीलेगा नहीं, कहीं ना कहीं डायरेक्शन ही करेगा, क्योंकि स्क्रिप्ट पूरी तरह से तैयार है, हर एक चीज़ तैयार है, कास्टिंग वगैरह सब तैयार है, प्रोमो वगैरह ऑलरेडी आप जानते हैं शूट हो चुका है। एंड फिलहाल के समय मूवी रुकी है सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे कुछ लीगल इश्यूज़ की वजह से। एंड जैसे वो सब इश्यूज़ क्लियर हो जाएंगे, ये लोग प्रॉपर तरीके से अनाउंसमेंट कर देंगे कि फरहाद सामजी ही अपने इस फिल्म को डायरेक्ट करेगा। एंड गाइस ये फ़िलहाल के समय फाइनल है। फ़िलहाल के समय इस चीज़ को लेकर के और कोई भी दूर दूर तक बातें नहीं आ रही हैं कि फरहाद सामजी के अलावा किसी और के लोग अप्रोच किए या फिर करेंगे। बिल्कुल यहाँ पे चांसेस ही नहीं नज़र आ रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ फरहाद सामजी ही अब इस मूवी को डायरेक्ट करते हुए नज़र आ रहा है। एंड ऐसे में आप सिंपल सी बात हम सभी जानते हैं कि भाई फरहाद सामजी डायरेक्ट करे या ना करे, मूवी तो हिट सुपर हिट हो जाएगी। लेकिन अगर फरहाद सामजी डायरेक्ट करता है तो पर्सनली आप ये समझ सकते हैं कि भाई साहब ये मूवी का जो पोटेंशियल है कहीं ना कहीं वो भाई साहब बहुत मुश्किल हो जाएगा अचीव करना। एंड कहीं ना कहीं फैंस की जो एक्सपेक्टेशंस हैं वो उसके ऊपर थोड़ा बहुत पानी फिर सकता है। एंड I think ये चीज़ें भाई साहब कहीं ना कहीं फैंस को संबंधित चलेंगी। और मुझे लगता है कि जिस दिन इस चीज़ का भाई साहब अनाउंसमेंट होगा, मुझे लग रहा है भाई साहब सिंपल सी बात है, यहाँ पर फैंस अगर भड़के फिर एक बार ट्रेंड अगर शुरू हुआ तो पॉसिबिलिटीज़ हैं कि भाई यहाँ पर मूवी को फिर एक बार होल्ड पर डाल दिया जाएगा। एंड uh, मतलब सिंपल सी बात है, अगर फैंस एक तरफ से यूनिटी बना लेंगे कि यहाँ पर फरहाद सामजी नहीं चाहिए पूरी तरह से। अब अभी के समय आप लोग जानते हैं कि फरहाद सामजी को लेकर थोड़ा बहुत बीच में शुरू हुआ था जब स्टार्टिंग में हम लोग ने सुना था, बट उसके बाद दोबारा कभी ये सब चीज़ें हुई नहीं। तो कहीं ना कहीं मेकर्स इस चीज़ को समझ नहीं पा रहे हैं प्रॉपर तरीके से कि फैंस कितने डिसअपॉइंट है यहाँ पर फरहाद सामजी के इस मूवी को डायरेक्ट करने से। Let's see, अभी के समय तो गाइस फिलहाल के समय ये सब चीज़ें चल रही हैं। एंड I think जिस दिन अनाउंसमेंट होगा, जिस दिन प्रोमो आएगा, उस दिन भाई साहब यहाँ पे फिर एक बार आपको सोशल मीडिया के ऊपर सुनामी दिखाई देगी कहीं ना कहीं फरहाद सामजी को निकालने को लेकर के। एंड uh, अब देखना है कि मेकर्स क्या चीज़ भाई साहब करते हैं, क्या वो फैंस की सुनते हैं या फिर नहीं सुनते हैं। फिलहाल के समय जो चीज़ें हो रही है उसको देख करके तो साफ साफ लग रहा है कि मेकर्स यहाँ पे फैंस की नहीं सुनने वाले हैं और कहीं ना कहीं फरहाद सामजी ही अपने को मिलने वाला है भाई साहब डायरेक्ट करने के लिए। तो ये गाइस सीन चल रहा है एंड इसी वजह से मैंने उस लिस्ट के अंदर इस मूवी का नाम नहीं लिया था। Let's see क्या कुछ होता है अभी के लिए। तो भाई साहब सीन चल रहा है। आपको इस पर क्या कमेंट है प्लीज़ कमेंट करेगा। आपको क्या लगता है फरहाद सामजी क्या वाकई में इस मूवी को संभाल पाएगा, कमेंट करेगा। जो भी लगता है कमेंट करो, चैनल पर सब्सक्राइब करना। अभी के लिए इतने, thank you so much.